मोदी सरकार ने जो मैं बोल सकता हूँ जो अभी इंक्रीमेंट किया है वेजेस में, वो काबिल तारीफ़ है। साल में दो बार इंक्रीमेंट कर रहे हैं। लेकिन मैं मोदी सरकार से एक प्रश्न पूछा पूछना चाहता हूँ, क्या ये इम्प्लीमेंटेशन कागजों में रह जाएगा या उन श्रमिक श्रमिकों तक, बेरोजगारों तक, जो भी बोल सकते हैं, जो पंचायत में काम कर रहे हैं, मजदूर हैं, उन तक पहुंचेगा? इतना मैं पूछना चाहता हूँ। अब यहाँ पर जो न्यूज में बहुत सारे यूट्यूब में आ रहे हैं कि इतना बढ़ गया, उतना बढ़ गया, लेकिन रियलिटी क्या है, सच्चाई क्या है, अगर आप समझोगे तभी जान पाओगे। देखो, हवा में फायर करना अलग चीज़ होता है और सामने देख कर करना अलग होता है, लक्ष्य की तरफ देख के अलग करना होता है। अब मेरी बात समझना, मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ। देखो, यहाँ पर unskill, semi skill, skill clerk यहाँ पर आप देख सकते हो, लेकिन आप ध्यान देने वाली चीज़ है area A, area B, area C, ये चीज़ें हैं। क्योंकि जब सेंट्रल गवर्नमेंट पैसा बढ़ाती है, वेजेस रेट बढ़ाती है, ऐसा नहीं है कि इम्प्लीमेंटेशन सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट पर डिपेंडेबल है, उनके एरिया वाइज, एरिया बात मतलब कि स्टेट पर भी डिपेंड करता है। अगर हम आ जाए, देखो ये गवर्नमेंट का साइड है, यहाँ पर लिखा हुआ है ये ये वेजेस रिपोर्ट है और इतना इतना रुपये बढ़ा है, देख सकते हो आप। जो सबसे पहला यहाँ पर लिखा है कुशल छः सफाई माल लादने उतारने वाले श्रमिकों के लिए सात सौ तिरासी रुपये प्रतिदिन, सेवन एट थ्री रुपये प्रतिदिन। मेरी बात समझना, सात सौ तिरासी रुपये तुम्हें पूरा हाथ में नहीं मिलेगा, इसमें बहुत सा पैसा P A D A E S I P F जो भी है उसमें कट जाएगा, तो कुछ ना कुछ पैसा कट जाएगा। मान लो अस्सी, सात सौ रुपये हाथ में आएगा। मेरी बात ध्यान समझना, जो मासिक तुमको बीस दिख रहा है ये बीस नहीं होगा, अट्ठारह के समथिंग, सत्रह हजार के समथिंग बनेगा। इसी तरह अर्ध कुशल में देखो, अर्ध कुशल में कौन है, इसके अलावा कुशल कर्मी बिना हथियार चौकीदार प्रभावी नौ सौ चौवन रुपये। अत्यधिक कुशल, अत्यधिक कुशल में बहुत से हमारे भावुक इंजीनियर लोग आ जाएंगे, देश के जो इंजीनियर हैं, जो बेरोजगार हैं वो आएंगे, और ख़ास करके उनकी जो बन रही है या एक हज़ार पैंतीस रुपये जो कुशल में भी आ सकते हैं, तो उनकी छब्बीस हज़ार नौ सौ दस रुपये मिनिमम वेजेस बनेगा, जो काबिल तारीफ है सरकार से। लेकिन इम्प्लीमेंटेशन होने में कम से कम ये अप्रैल चला जाएगा, मैं हकीकत बता देता हूँ आपको। अप्रैल के बाद भी ये पैसा आते आते आपको, मतलब अगले साल का प्लान रखो, ये अगले ईयर का प्लान रखो, ठीक है। तो क्या लिखा है, केंद्र सरकार श्रमिकों के उपभोग सूचकांक के छह महीने के औसत वृद्धि के आधार पर साल में दो बार परिवर्तनशील महंगाई भत्ते का संशोधन करती है। दो बार इन्होंने संशोधन किया, ये सच्चाई है, मैं इस बात पे एग्रीड करता हूँ। अब सबसे बड़ी बात है कि जो महंगाई भत्ता बढ़ा है, क्या बढ़ा है, और सबसे अनोखी बात है जो इम्प्लीमेंटेशन होगा, क्या बहुत सारे लोगों ने, मैं अभी आपको कमेंट दिखाता हूँ, यहाँ पर सबसे पहले मैं कमेंट, सबसे पहले मैं देखो ये हमारा मध्य प्रदेश सरकार का है जो मिनिमम वेजेस था जो चल रहा था, ये अब ये चेंजेज होगा, ठीक ना। ये जो वीडीए कहलाता है, मतलब इसको बोल देते हैं महंगाई भत्ता चेंज होता है अकॉर्डिंग टू गवर्नमेंट के अनुसार से, जो महंगाई बढ़ रही है उसके अनुसार से, ठीक है। यहाँ देखो, यहाँ आपको दिखाएगा क्लास एम्प्लॉयमेंट। अच्छा, पहली बात हम यहाँ करते हैं, मैंने बात को वो कट कर दिया। Area A, area B, area C, ये प्राइजेस आप देख रहे हो। अब एरिया वाइज देखा जाए, देखो अब एरिया हो, देखो क्लासिफाइड ऑफ एरिया दिख रहा है, ये क्लासिफाइड एरिया है। अब देखो एरिया बी में आप आते हो, एरिया सी में आते हो, किसमें आप आते हो, इस ये आपको देखना पड़ेगा दोस्त, ठीक है। आपको देख के समझना होगा, उसी एरिया के अनुसार आपको करना होगा। अगर मैं मध्य प्रदेश को देखूं अपने, तो बनारसी देखो, बनारसी क्या क्या है, रायपुर, ये देखो एरिया में आ रहा है, दिख रहा है। ये देखता हूँ मेरा शहर है कि नहीं यहाँ पर। मैं, मैं देखो C R compress compromise area not mention this. अगर आपका सी में आ रहा है, अगर आपका एरिया इसमें नहीं मिल रहा है तो आप सी में हो, और सी में हो तो मतलब आप कितना वेजन है आपका हाई स्किल वालों का आठ सौ अड़सठ रुपये, एट सिक्स एट रुपीज़, ठीक है। तो कितना बढ़ा है ये आप समझ सकते हो। अब कितना बढ़ा है इस बात पे हम बात करते हैं। देखो अगर मैं ऊपर जाता हूँ, अब संशोधन देख लो आप, ये अभी का नहीं है, एरिया बाइज एरिया ए और बी सी का है, ठीक है। लेकिन ये संशोधन देखो, ये है सत्रह का है, ठीक है, ये बाईस का है, अभी वाला नहीं है, ठीक ना। तो अभी कितना बड़ा है और उस समय कितना बड़ा था, इस बात पे हम चर्चा करेंगे। देखो सबसे बड़ी बात एक चीज़ और मैं आपको दिखा दूं यहाँ पर, ये देखो यहाँ का वेजेस देखो नौ सौ छब्बीस रुपये ये था हाई स्किल। अब एरिया का नहीं मालूम है, मान लो अगर ये मैक्सिमम एरिया भी रहता है तो कितना बड़ा है आप समझ सकते हो, ठीक है। यहाँ पर और यहाँ पर अगर हम देखें, पहले ना कुछ बातों को संक्षिप्त में देना चाहता हूँ।
अब मैं सबसे
देखो अगर भलाई सबका हो तो ज़्यादा अच्छा होता है। अब बात करेंगे, देखो यार इन बंदे ने क्या, जो लोग ठेकेदार के पास काम करते हैं उनके वेतन में कैसे बढ़ेगी, पहला क्वेश्चन। हर स, हाँ, जो लोग ठेकेदार के पास काम करते हैं, मैं एक बात बोल देता हूँ, ठेकेदार के पास काम करते हैं तो शायद ही हो पाए, अगर वो गवर्नमेंट के अंदर ठेकेदार काम नहीं कर रहा है तो मे बी पॉसिबल नहीं है कि आपको उसका वेतन उतना मिल पाए। दूसरा बात, सर हमको खेतों में काम करने के लिए दिन के तीन सौ मिलते हैं। ये हम इस पर कुछ नहीं कर सकते। क्या सर ये नियम प्राइवेट लिमिटेड कंपनियों कर्मचारियों पर लागू होगा? संविदा पर काम कर श्रमिकों पर लागू होगा? हाँ अगर private company, private limited company जैसे कि हिंडाल्को, केपी पावर ऐसी कंपनियाँ तो उन पर तो स्वाभाविक ही लागू है और उनके वेतन सच में उनके जो स्किल नॉन स्किल वाले एम्प्लॉय है उनका वेतन बहुत हाई है, इससे ज़्यादा है, ठीक है। तो इस बात पे हम कट करते हैं। जो संविदा में है, संविदा का मतलब स्टेट गवर्नमेंट या आ, कोई सेंट्रल गवर्नमेंट का फॉर्म चल रहा है, जैसे कोल माइंस है, पावर प्लांट है, उनके अंदर जो मजदूर काम कर रहे हैं और ठेकेदार के अंदर में काम कर रहे हैं तो डेफिनेटली बढ़ेगा। लेकिन जो अभी का टेंडर चल रहा होगा, मे बी जो अभी का टेंडर चल रहा होगा तो दूसरे टेंडर में कन्वर्ट होने में टाइम लगेगा, ठीक है। राज्य सरकार जो इस लागू करेगी टेक्सटाइल मिलों कारखानों पे विशेष तौर पर लागू होना चाहिए, ना केवल कागजों पे दिखाई जाए। देखिए इस बंदे की बात सही है। टेक्सटाइल मिलों पे, टेक्सटाइल मिलों पे बहुत ही जब वहाँ पर आ, कोई हादसा होता है, भगवान ना करे कहीं टेक्सटाइल मिल में हो, तब वहाँ पर लेबर कोर्ट आता है या बहुत सारी चीज़ें होती हैं तब होता है, या कोई जांच अधिकारी जाता है तो उसे वो लोग समझ सकते हैं कैसे अंडरस्टैंडिंग कर लेते हैं। तो ये सिर्फ कागजों पे रह जाता है, फिर वहाँ तक नहीं पहुँच पाता। इनकी बात सही है और ये इसको झेल रहे होंगे तो जानते होंगे। जो प्राइवेट नौकरी कर रहे हैं, नौकरी वाले जैसे चौकीदार, देखो जो प्राइवेट नौकरी कर रहे हैं, अब किसी ने एक घर बना लिया और बाहर एक आदमी रख दिया, तो वहाँ पर सोचना पड़ेगा कैसा पेमेंट मिल रहा है। अगर आप एटीएम बैंक देखते हैं गवर्नमेंट के अधीन में है, वहाँ का बाहर का गार्ड है, तो मे भी उसके बढ़ने के चांसेस बढ़ जाते हैं, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हैं।